अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ साथ कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। ये फोर्थ दिसंबर से लेकर टेंथ दिसंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में Leo, Virgo, Libra, Scorpio यानी कि सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो टारो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहीं you know एक इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है, इम्पल्सिव एनर्जीज़ की बात करता है, कहीं जोश में होश भी खोने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी चीज़ को लेकर या तो ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो है और दोनों ही सिनेरियो में देखिए एनर्जी लेवल्स में एक बैलेंस लाना बहुत ज़रूरी है। और जो लोग ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, हो सकता है कि आप ओवर एक्साइटमेंट में कोई ऐसा काम करें, कोई ऐसा डिसीजन लें, कोई ऐसी चॉइस लें जो कि बाद में आप रिग्रेट करें। होता क्या है ना, जब भी, भी पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आप you know excitement में कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, कोई नई चीज़ कर सकते हैं या फिर कुछ भी कर सकते हैं और बाद में आपका इंटरेस्ट उसमें ख़त्म हो सकता है, या फिर कोई डिसीजन, कोई चॉइस लिया तो आपको ये लग सकता है कि भाई उस टाइम ना जोश में या एक्साइटमेंट में ये चीज़ कर दी और अब रियलाइज़ हो रहा है कि भाई ये चीज़ नहीं चाहिए थी, ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो नटशेल में कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस लें, किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात कर लें, कोई दोस्त है, कोलीग है, कोवर्कर है या कोई भी है जिनको आप ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर डिस्कस कर लें। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान है जिनकी इमेच्योर एनर्जीज़ हैं या फिर उनकी तरफ से ऐसी एनर्जीज़ रह रही हैं जो कि आपको किसी लेवल पे थोड़ा सा परेशान कर रही हैं। किसी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक डिले रह सकता है। एंड ओवरऑल के लिए देखिए ठीक ठाक सी एनर्जीज़ हैं। फिर से कहूँगी कोई भी नया बड़ा काम करने से पहले अच्छे से सोच लें, एक्साइटमेंट में कुछ भी ना करें, जोश में होश ना खोएं। ये एक you know one liner होगा आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए इस वीक।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि या तो पीछे किसी चीज़ को लेकर आप स्टक महसूस कर रहे थे, डिसीजन नहीं ले रहे थे, चॉइस नहीं ले रहे थे और इस वीक खुद को उन्हीं एनर्जी से बाहर निकालना चाह रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा ही डीप एक स्टक एनर्जीज में जाते जा रहे हैं जहाँ पर डिसीजन चॉइस को आप अवॉइड कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को देखकर अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं और आपको ऐसे लग सकता है कि भाई ना तो आप आगे जा पा रहे हैं ना आप पीछे जा पा रहे हैं, या फिर पीछे ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक कैसे इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालें उस पर फोकस कर रहे हैं। तो जो भी हो लियोज, जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि you know कितनी बारी हम चीज़ों को अवॉइड करते हैं, इग्नोर करते हैं, यानी कि हम एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं विद the intent कि भाई शायद हम चीज़ों को अवॉइड कर पाएंगे, क्योंकि डीपर लेवल पे हमें पता होता है कि इस चीज़ को अगर हमने डील किया अपफ्रंट होके तो हम हर्ट हो सकते हैं, थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, थोड़ा सा टैक्सिंग हो सकता है। But at the same time कहीं you know conscious level पे या एक्सटर्नली हम शायद बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर रहे होते हैं, लेकिन internally back of the mind में हम एक कंप्लीट you know relaxation नहीं महसूस कर रहे होते हैं, या फिर कंप्लीट एक सुकून नहीं होता है। हमारे मन में ना बैक ऑफ द माइंड में एक डिस्कम्फर्ट रहता है, एक कहीं ना कहीं you know उथल पुथल रहती है और बैक एंड में भी हम चीज़ों को कहीं एक्युमुलेट कर रहे होते हैं और एक टाइम आता है ये चीज़ें इतनी बड़ी हो जाती हैं ना इकट्ठा हो हो के कि फिर हम इनको चाह के भी इग्नोर नहीं कर पाते हैं और तब हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है चीज़ों को डील करना। तो देखिए अगर आप ऑलरेडी इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकाल रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप डीप जाते जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि आपको ये लग रहा है डीपर लेवल पे कि भाई अगर आपने डील किया आप हर्ट होंगे, परेशानी होगी, तो उसको you know आप ना इतनी अहमियत दें उस थॉट को, यानी कि उस थॉट को अपने ऊपर ना ओवर पावर होने दें और कहीं you know उन चीज़ों को आप अपफ्रंट होके डील करें, ताकि अभी अगर थोड़ा सा you know issue मसला रहा भी, थोड़े से चैलेंजेस रहे भी, तो फ्यूचर के लिए आप एक you know जो भी ब्लॉकेजेस रह सकते हैं, जो भी इश्यूज मसले रह सकते हैं, उनको अपनी लाइफ से क्लियर करेंगे। एंड guidance से आप लोगों के लिए वाइट विच का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी द लाइट. तो जो मैं अभी आपको कह रही थी वही ये कार्ड की भी एनर्जीज हैं। आपके अंदर क्लैरिटी है, आपको डीपर लेवल के लिए सब कुछ पता है, बस you know एक एक्सेप्टेंस लेकर आनी है, अपने साथ बैठना है और अपने साथ ही you know self talk करके आपने जब खुद को कुरेदेंगे तो समझ में आएगा कि क्या ज़रूरी है, क्या करना चाहिए, कैसे चीज़ों को डील करना चाहिए। And then you become light because you know खुद से जब हम बात करते हैं, खुद के साथ जब हम बैठते हैं तो फिर एक क्लैरिटी आती है और क्लैरिटी कहीं लाइट को ही रिप्रेजेंट करती है। तो कहीं ये कार्ड भी आपको वही कह रहा है, be the light, bring clarity on whatever you are doing, and clarity is true knowledge, clarity is true power.
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जजमेंट। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप या फिर कोई इंसान है, कोवर्कर हो सकते हैं, कुलीग हो सकते हैं, सीनियर हो सकते हैं, बॉस हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं, बहुत क्रिटिकल, बहुत जजमेंटल हो रहे हैं। और वर्गोज आप लोग तो होते ही परफेक्शनिस्ट हैं, बहुत डीपली चीज़ों को एनालाइज करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात भी होती है। लेकिन कोई भी चीज़ जब हम ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं ना, तो कहीं हम उस चीज़ को ख़राब करते हैं। आप जब एक सेंटेंस को, जो कि ग्रामेटिकली बिल्कुल ठीक है, बार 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 पढ़ेंगे या बहुत डीपली एनालाइज करेंगे, यकीन मानिए थोड़े टाइम बाद ना वो ठीक, वो ग्रामेटिकली ठीक सेंटेंस आपको गलत लगना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप खुद को ओवर क्रिटिकल, ओवर जजमेंटल किसी भी चीज़ को लेकर होते हुए पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। अगर कोई इंसान है तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कह सकते हैं, मतलब आपके अलावा कोई और इंसान है तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कर सकते हैं, बट कोशिश करें आप अफेक्ट ना हों। एंड ओवरऑल के लिए देखें तो ये कार्ड कहता है कुछ नया आप करना चाह रहे हैं या कुछ नए तरीके से आप करना चाह रहे हैं। एक इनोवेटिव क्रिएटिव एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। बहुत सारे वर्गोस को ऐसा लग सकता है कि भाई पुराने तरीके से, पुराने हिसाब किताब से चीज़ों को नहीं करना है, अब पुरानी चीज़ों को एंड करो, नए सिरे से नए तरीके से चीज़ों को करो। और देखिए ये कार्ड कहीं एंडिंग और बिगनिंग की भी बात करता है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक एंडिंग बिगनिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली रह रही है। ये एंडिंग बिगनिंग सब वर्गोस के लिए डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है पुराने काम करने के तरीके को आप एंड करके एक नए तरीके से आप काम कर रहे हैं, नई स्ट्रेटेजी बना रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि पुरानी चीज़ों को रिफ्रेश कर रहे हैं, रीन्यू कर रहे हैं। एंड uh, कुछ के लिए हो सकता है कि पुरानी जॉब को छोड़ के नई जॉब आप करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी कि सिर्फ एक थॉट आया कि भाई इस जॉब को छोड़ो, नई जॉब कोई ज्वाइन करते हैं, तो वो एक एनर्जी हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आप लिटरली छोड़ ही रहे हैं और नई जॉब को इस वीक आप ज्वाइन कर रहे हैं। कुछ के लिए ट्रांजिटरी पीरियड रह सकता है, कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, टीम हो सकती है, जगह हो सकती है, कनेक्शन हो सकता है, कुलीग हो सकता है। अगेन कोई भी पुरानी चीज़ हो सकती है जिसको एंड करके एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर पुरानी चीज़ों को फिर से मैं कहूँगी रिफ्रेश कर रहे हैं, रीन्यू कर रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए द चैरियट का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये ट्रैवल की बात करता है, तो हो सकता है वर्गोज या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड आपकी प्लानिंग चल रही है, डिस्कशंस चल रहे हैं लव्ड वंस के साथ, क्लोज वंस के साथ। एंड क्योंकि ये कार्ड व्हीकल को भी रिप्रेजेंट करता है तो कुछ वर्गोज के लिए हो सकता है कि आप व्हीकल कोई खरीदना चाह रहे हैं, खरीद रहे हैं, या फिर सिर्फ थॉट लेवल पे एक you know thought आपके मन में आ रहा है। एंड अगर आप रूटीन रेगुलर बेसिस पे एक जगह से दूसरी जगह रोज़ जाते हैं और कुछ इनकन्वीनियंस अगर पीछे रह रही थी तो उससे रिलेटेड एक कन्वीनियंस इस वीक आती हुई दिख रही है, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड चीज़ें बेटर या बेहतर होती हुई दिख रही हैं, कंफर्टेबल होती हुई दिख रही हैं। एंड ओवरऑल के लिए देखें तो ये कार्ड कहता है अगर पीछे बहुत हैपहैजर्ड मैनर में चीज़ें चल रही थी और आपको ऐसे लग रहा था कि सब you know emotions, feelings या फिर कोई भी चीज़ें आपके ऊपर हावी हो रही हैं और आप उन चीज़ों को you know control करके उनका चार्ज अपने हाथ में लेकर आगे ही नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप स्टक हो गए हैं, कहीं एक मूवमेंट नहीं रह रही है, आप अटक गए हैं, तो इस वीक कहीं सभी चीज़ों का चार्ज अपने हाथ में लेकर, कंट्रोल आप अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। ओवरऑल के लिए एक मूवमेंट आती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और कहीं ग्रोथ, प्रोग्रेस, मूवमेंट किसी भी लेवल पे आपके लिए काफ़ी अहम रहती हुई दिख रही है। फिर से मैं कहूँगी किसी भी तरीके की एक मूवमेंट रह रही है। अगर आप आउट ऑफ द सिटी नहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं तो विद इन द सिटी हो सकता है कि आपका काफ़ी एक जगह से दूसरी जगह जाना हो रहा है। आप विद इन द सिटी ज़्यादा रोड पे रह रहे हैं, यानी कि अगेन ट्रैवल कर रहे हैं या एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। और फिर से देखिए चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेके अपने गोल, अपने मकसद की तरफ बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आप आगे बढ़ रहे हैं। किसी लेवल पे ग्रोथ, प्रोग्रेस आपको मिल रही है, आप हासिल कर रहे हैं या फिर जो भी आप कर रहे हैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त श्योरिटी रहती हुई दिख रही है कि अब वो ग्रोथ, अब वो प्रोग्रेस को आप हासिल कर लेंगे। तो अच्छा रहता हुआ दिख रहा है पर्सनल फ्रंट। एंड guidance से आप लोगों के लिए स्टार गेजर का कार्ड है, सेट योर साइट्स हायर। तो बहुत ही क्लियर मैसेज है, डोंट सेटल फॉर लेस। कभी कभी क्या होता है ना, जो हम चाहते हैं वो हमें उस तरीके से नहीं मिल पा रहा होता है, तो हम जो भी मिल रहा होता है उसी में you know एक हैप्पीनेस ढूंढ लेते हैं या फिर उसी के लिए हम सेटल अपने आप को कर लेते हैं। तो बहुत ही क्लियरली स्टार गेजर का कार्ड कहता है सेट योर साइट्स हायर। तो जो भी आप चाहते हैं कहीं you know उसमें आप कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, उसमें आप एडजस्टमेंट ना करें, आप ज़रूर उस चीज़ को अचीव कर पाएंगे अगर आप अपने स्टैंडर्ड्स को हाई रखेंगे, अपने साइट्स को हाई रखेंगे, अपने साइट्स को हायर सेट करेंगे।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि आप कितना कनेक्ट कर पाए, कितना ये आपसे रेजोनेट किया। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड है, रिवर्स है, तो कहीं इस वीक पैसा आपके हाथ से जाता हुआ दिख रहा है। और देखिए पैसा जाने का मतलब आपका खर्चा हो रहा है और हमेशा ही पैसा जाना गलत नहीं होता है। इनफैक्ट देखिए जाने और आने में एक बैलेंस बना रहे, यही एक आइडियल सिचुएशन होती है। क्योंकि थोड़ा सा you know imagine करके देखें कि सिर्फ पैसे आ रहे हैं और जा नहीं रहे हैं तो क्या होगा, सृष्टि रुक जाएगी। क्योंकि एक हेल्दी एनवायरनमेंट के लिए, एक हेल्दी इकोनॉमी के ठीक रहने के लिए आना जाना ही आइडियल सिचुएशन है। तो पैसे के जाने से ना घबराएं, लेकिन गलत तरीके से जाने में या फिर गलत चीज़ों में खर्चा होने से ज़रूर घबराएं। तो इस वीक आपने खास ख्याल रखना है कि आप किसी भी ऐसी चीज़ में नहीं खर्च कर रहे हैं जो कि आप नहीं चाहते हैं, या फिर सिर्फ और सिर्फ you know at times इतने सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं, इतनी सारी हमारे पास चीज़ें होती हैं कि हम सोचते हैं कि भाई चलो भाई ये ले लेते हैं, ये कर लेते हैं, और बाद में हमें रियलाइज़ होता है कि भाई इतनी हमें कोई ज़रूरत नहीं थी, सिर्फ उसका एक एडवर्टाइजमेंट इतना अच्छा था या फिर आजकल डिस्काउंट्स बहुत सारे चल रहे हैं तो हम थोड़ा सा डाइवर्ट हो गए और हमने इसलिए ये खर्चा कर दिया। हालांकि देखिए मैं बहुत एक जेनरिक तरीके से बता रही हूँ, ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, तो प्रोफेशनल फ्रंट में डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी, डिफरेंट सिनेरियोज रहेंगे, लेकिन जो भी हो थोड़ा सा सोच समझ के आप खर्चा करें। एंड अगर किसी फीमेल से आप किसी भी फाइनेंशियल या फिर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से हेल्प सपोर्ट को एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा मायूस हो सकते हैं। ओवरऑल के लिए या तो आप ओवर प्रैक्टिकल ओवर रियलिस्टिक किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं या फिर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होना चाह रहे हैं, नहीं हो पा रहे हैं, बहुत कॉन्क्रीट रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड इश्यूज मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने वर्क प्लेस को थोड़ा सा रेनोवेट करना चाह रहे हैं, बेटर करना चाह रहे हैं, ब्यूटीफाई करना चाह रहे हैं, उस पर खर्चा हो रहा है या फिर उससे रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। तो ठीक ठाक ये वीक जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि Queen of Pentacles is not a negative card. जो you know money पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले हो सकते हैं, उसी को ही ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ये है तो पॉजिटिव कार्ड लेकिन रिवर्स है। और थोड़ा सा एक अवेयरनेस के साथ, थोड़ा सा ख्याल रख के आप इन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं और कहीं इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड है। <clears throat> ये कार्ड कहीं देखिए एक मैनिपुलेटिव डिप्लोमेटिक एनर्जीज की बात करता है। अब थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है लिब्राज आप किसी भी चीज़ को लेकर थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़े से डिप्लोमेटिक हो रहे हैं, और कुछ लिब्राज के लिए हो सकता है कि कोई इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में है वो थोड़े से डिप्लोमेटिक, थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है या तो आप ओवर कॉन्फिडेंट किसी भी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि अरे ये कौन सी बात है, ये तो हम कर ही लेंगे, पीनट्स, मतलब बिल्कुल आप उस चीज़ के बारे में सोच नहीं रहे हैं, बहुत कैजुअली ले रहे हैं, बहुत फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपका कॉन्फिडेंस लेवल कम रह रहा है, जो भी आप करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड उतना कॉन्फिडेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं, या फिर काफ़ी लो आपका कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम रह रहा है। तो देखिए जो भी हो, कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस लाने की ज़रूरत है। और ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड रिवर्स है एंड अगेन इसीलिए एक एनर्जी लेवल्स में अप एंड डाउन रह सकते हैं। और जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसको आप अचीव करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि बाय हुक और बाय क्रुक आपको लग रहा है कि भाई ये चीज़ तो मुझे चाहिए ही चाहिए। और मैंने स्टार्टिंग में बोला कि आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो सकते हैं, तो ये एक you know manipulation का एग्जाम्पल रह सकता है। तो जो भी हो, देखिए हम इस दुनिया में रहते हैं जहाँ पे जितनी भी हम कोशिश कर लें, थोड़ा सा कभी-कभी हमें चीज़ों को मैनिपुलेट भी करना पड़ता है, डिप्लोमेटिकली भी चलना पड़ता है। जब तक हमारे इंटेंशंस, हमारे मोटिव्स ठीक हैं तब तक कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जहाँ पे हम पाएँ कि हमारे इंटेंशंस, हमारे मोटिव्स गलत हैं, ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ऐसी एनर्जी से शॉर्ट टर्म गोल तो मिलते हैं, शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस, जॉय, फ़ायदे तो मिलते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए हम परेशान होते हैं। और अगर कोई इंसान आपको मैनिपुलेट कर रहा है, आपके साथ डिप्लोमेटिकली डील कर रहा है, अगेन उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं, अच्छे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा भी लगे कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स ठीक नहीं हैं, बहुत कॉशियस हों, बहुत कॉन्शियस हों, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमें पता होता है, हमारे इनर सेल्फ को मैं कहूँगी कि पता होता है कि ये इंसान ठीक नहीं है, ये सिचुएशन ठीक नहीं है, और you know जानते हुए भी हम उस चीज़ को इतनी अहमियत नहीं देते हैं। हमारा एक मन तो कह रहा होता है कि भाई कुछ ठीक नहीं लग रहा, दूसरा मन कहता है कि अरे वैसे ही हम डाउट कर रहे हैं। तो इस वीक कुछ भी ऐसी सिचुएशन आए, कोई भी ऐसा इंसान आए, तो अपनी गट फीलिंग गट फीलिंग को ज़रूर सुने और कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें। हर इंसान पे ब्लाइंड ट्रस्ट इस वीक ना करें। देखिए मैंने ये नहीं कहा कि आप ट्रस्ट ना करें, क्योंकि ट्रस्ट हमें करना पड़ता है, उसके बगैर ज़िंदगी नहीं है, लेकिन ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें, चीज़ों को बहुत कैजुअल, बहुत फॉर ग्रांटेड भी ना लें। एंड guidance से आप लोगों के लिए ईगल का कार्ड है और ये कार्ड कहता है see from a higher perspective. तो eagle is known for far sightedness. तो यहाँ पे ये कार्ड आपको यही कह रहा है कि दूर अंदेशी से काम लें। कभी-कभी हम एक टेम्प्ररी गेन में इतना ज़्यादा अटक जाते हैं और हम कहीं चीज़ें उस हिसाब से कर भी लेते हैं कि हमें एक फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन हम नहीं देख पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं कि ये टेम्प्ररी गेन लॉन्ग टर्म के लिए या फिर लॉन्ग रन के लिए कितनी प्रॉब्लम्स, इश्यूज़ लेकर आ रहा है। और कभी-कभी शॉर्ट टर्म में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले होते हैं, लेकिन अगर लॉन्गर रन के लिए वो एक फ़ायदा, वो एक हैप्पीनेस, जॉय लेकर आ रहा है, तो हमें वो शॉर्ट टर्म परेशानी से नहीं घबराना चाहिए, हमें लॉन्ग टर्म एक हैप्पीनेस पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे आपको शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस मिल रही है, शॉर्ट टर्म गेन मिल रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए नुकसान हो सकता है, आप परेशान हो सकते हैं। शॉर्ट टर्म परेशानी हो कोई बात नहीं, लेकिन लॉन्गर पीरियड के लिए एक हैप्पीनेस, जॉय, एक गेन ज़्यादा रहना चाहिए, इस चीज़ का ख्याल रखें। एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow, all shades of orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा, इनफैक्ट मैं कहूँगी सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहने की बात करता है। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में कोई बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और ये माइनर आर्काना का कार्ड है। माइनर आर्काना के कार्ड्स भी कहीं माइनर इश्यूज़ की बात करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इश्यूज़, मसले रह रहे हैं, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। छोटे मोटे या फिर माइनर ही रहते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी कि हम पेमेंट का बहुत डेस्परेटली वेट कर रहे हैं, या फिर डेस्परेटली भी नहीं तो भी you know हमें थोड़ा सा ज़्यादा नॉर्मल से वेट रह रहा है, हमारी पेमेंट डिले हो गई, या फिर जितना हमने प्रॉफिट एक्सपेक्ट किया था उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है। और कहीं you know एक बहुत जिस डील में हमें मटेरियलिस्टिक गेन हो सकता था, हमें लगा वो फाइनलाइज हो जाएगी, वो फाइनलाइज नहीं हुई, डिले हो गई। तो देखिए, जो भी मेरे माइंड में आया मैंने आपको कहा, कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी इश्यूज़, मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी इंसान से आपने कोई चीज़ एक्सपेक्ट करी और उनकी तरफ से वो रिस्पॉन्स नहीं मिला। और देखिए ओवरऑल के लिए आपको ऐसा लग सकता है कि दरवाजे कहीं बंद हो रहे हैं, जो भी आप करना चाह रहे हैं ना, एक स्मूथ गोइंग नहीं मिल रही है, एक ब्लॉकेज आ जाती है, अड़चन आ जाती है। तो ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। इस वीक अगर ऐसा ही कुछ आप किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से पाएँ तो मायूस ना हो, पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें, पॉजिटिव सेल्फ टॉक रखें और इस वीक को थोड़ा सा जैसे बोलते हैं ना कि बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किए बगैर गुजार दें, क्योंकि at the end of the day जो एक चीज़ हमें बहुत तकलीफ़ और हर्ट करती है that is our expectations. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, मैंने एक्सपेक्ट किया कि मेरी पेमेंट आ जाएगी, नहीं आई, किसी भी रीज़न की वजह से डिले हो गई, मैं परेशान होंगी। मुझे लगा कि मुझे ज़्यादा प्रॉफिट होगा और नहीं हुआ तो मैं परेशान हो गई। तो इस वीक अपनी एक्सपेक्टेशंस को बहुत लो रखें और you know जो भी अगर चीज़ें आपके हिसाब से ना हो आप बहुत परेशान ना हों। फिर से कहूँगी अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव रखें। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा और नए सिरे से चीज़ें होंगी। कुछ भी इस दुनिया में परमानेंट नहीं है, चाहे वो खुशी हो चाहे वो गमी हो। जब खुशी होती है तो हमें फिर किसी और चीज़ का ख्याल ही नहीं रहता, हम बड़े एक हैप्पीनेस जॉय में होते हैं, हमें ये एहसास नहीं होता कि ये परमानेंट नहीं है। और जब गमी होती है तब हम इतना उसमें डूब जाते हैं कि हमें ये एहसास नहीं होता कि ये भी परमानेंट नहीं है। तो जो भी इशू मसला आप फेस करें, यकीन मानिए वो गुजरेगा, वो पास हो जाएगा और नई चीज़ें आपकी लाइफ में आएंगी। और जब आप इस चीज़ को अपने आप को कहते हैं कि रात जितनी भी लंबी जितनी भी काली हो सुबह ज़रूर आएगी, तो आप परेशान नहीं होते हैं। और देखिए मैंने इतनी बड़ी बात बोल तो दी, अब इसको सुन के आप ये ना समझना शुरू कर दें कि भाई बड़ा ही कुछ गलत होने वाला है। No, I am not saying that. Minor issues, minor problems रह सकती हैं, लेकिन होता क्या है ना कि जब भी, भी माइनर भी कोई चीज़ होती है ना, एट टाइम्स जब हम बहुत ज़्यादा उस पर फोकस करने लग जाते हैं तो उस माइनर को भी हम मेजर अपने माइंड में बना लेते हैं और फिर हम मेजर लेवल पे परेशान होते हैं, भले ही वो चीज़ जितनी भी माइनर हो। तो ऐसा भी अगर आप खुद को करते हुए पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एक बैलेंस आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, कोई चीज़ या तो ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर कोई चीज़ ज़रूरत से कम कर रहे हैं, और कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस या तो आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर कार्ड आपको कह रहे हैं कि इस चीज़ का ख्याल रखें, एक बैलेंस मेंटेन करें, क्योंकि कोई चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है और ऐसे ही प्रोपोर्शन से कम होती है तभी भी हमें डिज़ायर्ड रिजल्ट नहीं देती है। एक सुकून, एक पीस आप अपनी लाइफ में लाना चाह रहे हैं या फिर आपके लिए कैसे वो सुकून आप लाएं, कैसे वो पीस मेंटेन करें, वो बहुत अहम रह रहा है। उसकी कोशिश है लेकिन उससे ही रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं।
और अगर ऐसा नहीं है तो ये कार्ड यही कहता है कि कहीं पीस, सुकून को आप सबसे ज़्यादा अहमियत दें। कितनी बारी होता है ना हमारा किसी के साथ आर्ग्यूमेंट हो गया, अब हम इतना ज़्यादा आर्ग्यूमेंट को विन करने पे फोकस करते हैं कि इन द प्रोसेस अगर हमारा मन का सुकून जा रहा है तो हम उसकी भी परवाह नहीं करते हैं। एंड ऑफ द डे शायद हम आर्ग्यूमेंट जीत गए, लेकिन इतनी टेंशन, इतना स्ट्रेस क्या वर्थ था? तो इस चीज़ का ख्याल रखें, पीस, सुकून को इस वीक सबसे ज़्यादा अहमियत दें। कुछ के लिए हो सकता है कि डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करके आप एक डिज़ायर्ड रिजल्ट पाना चाह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम एक तरीके से चीज़ करते हैं, हमें वो आउटकम नहीं मिलता, हम दूसरी तरीके से करते हैं नहीं मिलता, हम उनको कंबाइन करते हैं तो हमें लगता है कि वो हमें एक डिज़ायर्ड आउटकम मिल गया। तो ऐसी भी एनर्जीज काफ़ी सारे स्कॉर्पियोज की रहती हुई दिख रही हैं। एंड guidance से आप लोगों के लिए मेडिसिन गार्जियन का कार्ड है, be open to healing information. तो कहीं से भी अगर किसी भी लेवल पे हीलिंग मिल रही है, हीलिंग हो रही है, तो be open to it, be receptive to it. क्योंकि देखिए हमने देखा प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं, पर्सनल फ्रंट में भी एक बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। हो सकता है स्कॉर्पियोज की किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से हीलिंग की ज़रूरत है, so be open to healing, be receptive to healing. And astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।